pappu yadav को जान से मारने की धमकी एक बार फिर से लॉरेंस गैंग के गुर्गों के तरफ से दिया गया है। देखिए, इस बार 24 घंटे का डेडलाइन pappu yadav को दिया है और साफ तौर पर लॉरेंस गैंग के गुर्गों ने कहा है कि 24 घंटे के अंदर में तेरी हत्या कर देंगे। देखिए, पूर्णिया से निर्दलीय सांसद हैं राजेश रंजन उर्फ pappu yadav. पिछले कई महीनों से लगातार pappu yadav को lawrence bishnoi gang के गुर्गे के तरफ से जान से मारने की धमकी दी जा रही है और इस बार तो डेडलाइन भी तय कर दिया गया है कि 24 घंटा मात्र वक्त है तुम्हारे पास, 24 घंटे के अंदर में हम तुम्हारी हत्या कर देंगे। देखिए, lawrence bishnoi के गुर्गे के तरफ से राजेश रंजन उर्फ pappu yadav को जान से मारने की धमकी दी गई है। देखिए क्या कुछ कहा जा रहा है। हालांकि पाकिस्तान से इस बार जो है मैसेज आया है, भारत का जो दुश्मन देश है वहां से राजेश रंजन को क्या कुछ लिखा गया है, आपके मोबाइल स्क्रीन पर भी है, आप देख सकते हैं। आखिरी 24 घंटे में तेरी हत्या कर देंगे, हमारे साथी तैयारी मुकम्मल है, हमारे साथी तेरे बहुत पास पहुंच गए हैं। देखिए, लॉरेंस गैंग के गुर्गे के तरफ से जो मैसेज में लिखा गया है, आखिरी 24 घंटे तुम्हारे गार्ड भी नहीं बचा सकेंगे। देखिए, उसमें साफ तौर पर लिखा गया है, तुझे हैप्पी बर्थडे Lawrence Bhai और उनके टीम की तरफ से। पूर्णिया सांसद राजेश रंजन उर्फ Pappu Yadav, enjoy your last day. देखिए, साफ तौर पर मैसेज में लिखा गया है कि आखिरी 24 घंटे में तुम्हारी हत्या कर देंगे, यानी कि pappu yadav की। और उसमें यह भी लिखा गया है कि हैप्पी बर्थडे Lawrence Bhai और उनके टीम के तरफ से पूर्णिया सांसद pappu yadav को इंजॉय your last day, यानी कि आखिरी दिन आप इंजॉय कीजिए। देखिए, 24 घंटे के डेडलाइन pappu yadav को दिया गया है। अब आपको बताएं कि देखिए, राजेश रंजन उर्फ pappu yadav निर्दलीय सांसद हैं, पिछले कई महीनों से जान से मारने की धमकी दी जा रही है, बावजूद सरकार क्या कुछ कर रही है। सवाल उठ रहे हैं, pappu yadav सरकार पर निशाना साध रहे हैं कि भाई हमको जेड कैटेगरी का सुरक्षा दीजिए, क्योंकि पिछले कई महीनों से कई बार pappu yadav को जो है जान से मारने की धमकी दी जा चुकी है। हालांकि एक दोस्त ने pappu yadav को दो करोड़ पचास लाख का लैंड क्रूजर जो गाड़ी होता है वह गिफ्ट किया ताकि उनके दोस्त pappu yadav को कुछ ना हो। और pappu yadav ने भी कहा कि जब तक उस गाड़ी में बैठे रहेंगे कोई उनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता है, रॉकेट लॉन्चर भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है pappu yadav का। लेकिन अब pappu yadav सवाल यह भी खड़ा कर रहे हैं सरकार पर कि भाई जेड कैटेगरी का सुरक्षा हमको दीजिए, क्योंकि देखिए अब तो 24 घंटे का डेडलाइन दिया गया है। इससे पहले तो जान से मारने की धमकी दी जा रही थी, लेकिन इस बार तो कहा जाता है कि डेडलाइन तैयार कर दिया गया है कि आखिरी 24 घंटा तुम्हारे पास है, एंजॉय योर लास्ट डे। देखिए इससे क्या लग रहा है, pappu yadav को जिस तरीके से लगातार धमकी मिल रही है, और एक सांसद हैं, हालांकि पूर्णिया से निर्दलीय सांसद हैं, छह बार के सांसद रहे हैं, बहुत बड़ा नाम है pappu yadav का। बिहार के राजनीति में एक बड़े लीडर के नाम में pappu yadav का नाम जो है वह सामने आता है। गरीबों के मसीहा कहे जाते हैं, बाढ़ में pappu yadav लोगों की मदद करते हैं, कोई भी आपदा हो तो pappu yadav वहां पहुंचकर गरीब लोगों के बीच में जो है वह जरूर मदद करते हैं। लेकिन इस बार pappu yadav को जिस तरीके से लॉरेंस गैंग के गुर्गे के तरफ से, गैंग के तरफ से जान से मारने की धमकी दी जा रही थी, लेकिन अब की बार 24 घंटे का वक्त जो है वह दिया गया है। बहरहाल आप क्या सोचते हैं इस पूरे मामले में, कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।